और अपन देखें इसमें जो आगे की कृषि विधियां हैं वो हैं पोमोकल्चर का उपयोग फलों का उत्पादन करने में किया जाता है। कैसे? क्योंकि दोस्तों जो फल होते हैं वो दोस्तों पक जाते हैं, यानी कि पोमो यानी कि वो आवाज़ किया करते हैं, पोमो पोमो यानी कि वो बताया करते हैं कि हम पक गए हैं, पोमो पोमो यानी कि हम पक गए हैं, पक गए हैं, यानी कि पोमो और फल बोलते हैं कि हम पक गए हैं। और इसमें जो आगे दिया है कि एरोपोनिक जो विधि है उसका उपयोग हवा में पौधों को उगाने के लिए किया जाता है। कैसे? क्योंकि दोस्तों इसमें शब्द आ रहा है हवा, और जो हवा होती है उसको दोस्तों अपन एयर बोलते हैं, यानी कि एरोपोनिक यानी कि एयर और एरो यानी कि बिल्कुल एक से शब्द हैं। तो इस प्रकार आपको ये भी याद हो गया होगा कि एरो मतलब कि एयर की बात हो रही, तो दोस्तों एयर यानी कि हवा, और हवा में अपन पौधों को उगाएंगे। और इसमें जो आगे दिया है कि हाइड्रोपोनिक्स जो विधि है उसका उपयोग जल में पौधों को उगाने के लिए किया जाता है, यानी कि मृदा रहित कृषि की जाती है। कैसे? क्योंकि दोस्तों हाइड्रो मतलब कि हाइड्रोजन की बात हो रही, और दोस्तों हाइड्रोजन यानी कि एच टू ओ जल का सूत्र होता है, यानी कि दोस्तों जो जल होता है उसका रासायनिक सूत्र एच टू ओ होता है, यानी कि इसमें भी हाइड्रोजन की बात हो रही और यह भी हाइड्रो शब्द आ रहा है, यानी कि हाइड्रो मतलब कि एच टू ओ और जो जल होता है उसका ही सूत्र होता है एच टू ओ। और इसमें जो आगे दिया है कि हॉर्टिकल्चर का उपयोग बागवानी में किया जाता है। कैसे? क्योंकि बागवान मतलब कि बागों की बात हो रही, और जो बाग होते हैं दोस्तों वो बहुत ही हॉट होते हैं, मतलब कि बहुत ही गर्म होते हैं, यानी कि हॉर्टिकल्चर आ जाएगा, क्योंकि जो बाग होते हैं छोटे-छोटे बाग या बड़े बाग वो बहुत ही हॉट होते हैं। और अब अपन इन सबको एक बार फिर से रिवीजन करके देख लेते हैं कि जो पोमोकल्चर है यानी कि पोमो पोमो कौन बोलते हैं, तो वो दोस्तों फल बोला करते हैं कि हम पक गए हैं, यानी कि फलों का उत्पादन आ जाएगा। और इसमें जो आगे दिया है कि एरोपोनिक है यानी कि एयर की बात हो रही दोस्तों, और एयर में दोस्तों एयर मतलब कि हवा, और हवा में दोस्तों अपन पौधों को उगाएंगे, यानी कि हवा में पौधों को उगाने की जो विधि होती है उसको एरोपोनिक कहा जाता है। और इसमें जो आगे दिया है कि हाइड्रोपोनिक्स जो विधि है उसका उपयोग अपन जो जल होता है उसमें पौधों को उगाने के लिए किया जाता है, क्योंकि हाइड्रो मतलब दोस्तों एच टू ओ यानी कि जो जल होता है उसी की बात हो रही है। हाइड्रो मतलब कि हाइड्रोजन, और हाइड्रोजन को अपन दोस्तों दो अणु और एक ऑक्सीजन जोड़ देंगे तो दोस्तों पानी बन जाएगा, यानी कि जल में पौधों का उगना आ जाएगा। और इसमें जो आगे दिया है कि हॉर्टिकल्चर, तो दोस्तों जो हॉट होते हैं वो दोस्तों बागवान होते हैं, मतलब कि जो बाग होते हैं वो दोस्तों बहुत ही हॉट होते हैं, यानी कि जो बागवानी कृषि है वो दोस्तों उसको अपन हॉर्टिकल्चर कहा जाता है। और अब अपन देखें जो अपन ने अभी तक जो दस अपन ने कृषि विधियाँ पढ़ी हैं, इन सभी को एक बार फिर से देख लेते हैं। तो इसमें जो पहला दिया है कि सेरीकल्चर मतलब कि साड़ी की बात हो रही, और दोस्तों साड़ी किसकी बनेगी, तो वो दोस्तों रेशम की बनेगी, यानी कि रेशम कीट पालन आ जाएगा। और एपीकल्चर मतलब कि एपी बाम की बात हो रही, तो दोस्तों एपी बाम अपन कब लगाएंगे, जब अपन को मधुमक्खी काट देगी, यानी कि मधुमक्खी पालन आ जाएगा। और पिसीकल्चर यानी कि दोस्तों अपन पीस कर करके किसके खाएंगे, तो दोस्तों अपन पीस कर करके अपन खाते हैं मछली के, यानी कि जो मत्स्य पालन है उसका उपयोग किया जाता है। और फ्लोरिकल्चर है यानी कि फ्लावर दोस्तों, तो फ्लावर को अपन फूल बोलते हैं, यानी कि फूलों का उत्पादन करने में किया जाता है। और वर्मी कल्चर यानी कि जो वर्मी कंपोस्ट खाद होती है वो दोस्तों केचुआ की होती है, यानी कि केचुआ पालन आ जाएगा। और विटीकल्चर दोस्तों मतलब कि अपन बांट बांट कर क्या खाएंगे, तो वो दोस्तों अपन अंगूर खाते हैं, यानी कि जो अंगूर की खेती है उसी को अपन बोलते हैं विटीकल्चर। और इसमें जो आगे दिया कि पोमोकल्चर यानी कि पोमो पोमो कौन बोलते हैं, तो वो दोस्तों फल बोलते हैं, यानी कि फलों का उत्पादन आ जाएगा। और एरोपोटिक यानी कि एयर की बात हो रही, तो एयर यानी दोस्तों हवा में पौधों का उगना आ जाएगा, यानी कि हवा में पौधों का उगना। और फिर हाइड्रोपोनिक्स है यानी कि हाइड्रोजन की बात हो रही है, तो हाइड्रोजन यानी कि एच टू ओ यानी कि जल आ जाएगा, तो जल में पौधों का उगना हो जाएगा। और फिर जो इसमें आगे दिया है कि हॉर्टिकल्चर यानी कि हॉट दोस्तों कौन होते हैं, तो वो दोस्तों बाग होते हैं, यानी कि बागवानी आ जाएगा। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल पर यदि आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि दोस्तों आप भी हमारे परिवार के सदस्य बन सकें। और दोस्तों आपको जिस टॉपिक से संबंधित जो भी ट्रिक चाहिए हो तो आप कमेंट जरूर करिए, तो उस टॉपिक पर मैं वीडियो जरूर बनाऊंगा। तो चलिए दोस्तों अब अपन मिलते हैं किसी ऐसे ही नई वीडियो पर। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। अपना ध्यान रखिए, घर पर रहिए और सुरक्षित रहिए।